नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षा मंत्रालय भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Ministry of defence की तरफ से आपकी बहुत बड़ी बम्पर भर्ती आ चुकी है। वैकेंसी के लिए यहाँ पे दसवीं पास, बारहवीं पास ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी आपकी ऑल इंडिया लेवल की रहेगी, जिसमें महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। अब आपको आवेदन कैसे करना पड़ेगा, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, लास्ट डेट आपकी कब रहने वाले, पूरा डिटेल में इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखेगा। चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों Ministry of defence की तरफ से आपके ग्रुप सी के पदों पर वैकेंसी निकल चुकी है। टोटल मिला के दस हज़ार दो सौ पच्चीस पद रहने वाले हैं। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं लास्ट डेट से पहले पहले। अब आपको पूरा रजिस्ट्रेशन का process, selection process, eligibility criteria क्या रहेगा डिटेल में बता देते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कौन-कौन सी पोस्ट पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। तो दोस्तों स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के पदों पे आपकी वैकेंसी निकली है, एलडीसी के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है, यूडीसी के पदों पे सफाई वाला, मैसेंजर और हेल्पर के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। दोस्तों एक कैंडिडेट एक स्टेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दूं कि जो मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज निकाली जाएगी। पे स्केल की अगर हम बात करें तो स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के पोस्ट के लिए लेवल फोर का पे स्केल रहेगा पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार रुपये। यूडीसी की पोस्ट के लिए भी सेम रहने वाला है, पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार रुपये पर मंथ। एलडीसी की पोस्ट के लिए लेवल टू का पे स्केल रहेगा उन्नीस हज़ार से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये। इसके बाद में सफाई वाला, मैसेंजर और हेल्पर की पोस्ट के लिए लेवल वन का पे स्केल रहेगा अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ आपका पे स्केल रहने वाला है। इसके अलावा एज लिमिट का क्राइटेरिया अगर हम देखें तो स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए अठारह से सत्ताईस साल का, यूडीसी की पोस्ट के लिए अठारह से सत्ताईस साल का, एलडीसी की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल का, सफाई वाला की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल, मैसेंजर की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल और हेल्पर की पोस्ट के लिए अठारह से पैंतालीस साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया रहेगा। इसके अलावा ऑनलाइन आपको आवेदन करना पड़ेगा, ऑफलाइन मोड आपके एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी दस हज़ार दो सौ पच्चीस पद रहने वाले हैं। वैकेंसी के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो टेंथ पास और ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आपको पोस्ट प्रेफरेंस उसी के अकॉर्डिंग भरनी पड़ेगी। अगर आप यहाँ पे एलिजिबल होते हैं तो सारी पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अलग-अलग आपको यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा और अलग-अलग आपकी एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाली है पोस्ट वाइज। तो दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस आपकी मेंशन नहीं करी है, फॉर्म भरते टाइम में आपको पता पड़ेगी। अप्लाई कैसे करना है इसके लिए आपको बता दूं कि लास्ट डेट आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की उनतीस अक्टूबर रहने वाली है। उसके पहले पहले सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर लीजिएगा। आपके आवेदन अभी स्टार्ट हो चुके हैं। सिलेक्शन का प्रोसेस आपका रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट और इंटरव्यू बेसिस पे कंडक्ट करवाया जाएगा। काफ़ी अच्छी वैकेंसी, आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए।